हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे subgroup क्या होता है। लास्ट वीडियो में हमने किया था कि group क्या होता है, तो आज हम करेंगे subgroup क्या होता है। तो देखो, let G comma binary operation, यहाँ जी क्या है, एक नॉन एम्प्टी सेट है और बाइनरी ऑपरेशन है, ये स्टार बी आ group. अगर वो Algebraic Structure एक group है, then the non empty subset H of G is a subgroup of G. कब होगा? अंडर द सेम ऑपरेशन, जब उस जो वो एच है वो एक तो सबसेट होगा उसका group G का, और उसके साथ जो बाइनरी ऑपरेशन है वो भी सेम। अगर यहाँ पर प्लस बाइनरी ऑपरेशन है तो यहाँ पर भी प्लस ही होना चाहिए उस सबसेट का। If it itself a group, और उसके बाद वो एक खुद group भी होना चाहिए। वो जो एच है सबसे पहले तो वो सबसेट होना चाहिए, सबसेट होने के बाद सेम ऑपरेशन होना चाहिए उसका भी, और वो खुद भी एक group होना चाहिए। अगर वो तीन इन कंडीशंस को सेटिस्फाई करता है तो वो बोला जाएगा कि वो जी का एक subgroup है। जैसे कि देखो, ये हमारा एक group है पूरा, ये हमारा जी सेट है यहाँ पे, और ये बाइनरी ऑपरेशन सेम, ये एच और ये क्या है इसका subgroup. क्यों है? क्योंकि सेम बाइनरी ऑपरेशन होगा और ये इसका सबसेट भी है और ये एक group भी होगा। ओके, तो देखो, that mean if H is a subgroup of group G then it is a subset of G, it is close under the binary operation of G. उसी बाइनरी ऑपरेशन, उसका भी वही बाइनरी ऑपरेशन होना चाहिए जो जी का है। It is itself a group that it satisfy. क्या क्या अगर group की प्रॉपर्टीज, group होगा तो उसकी प्रॉपर्टीज क्या क्या सेटिस्फाई करना चाहिए। फर्स्ट है क्लोजर प्रॉपर्टी होना चाहिए, उसके बाद एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, उसके बाद एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी एलिमेंट और इनवर्स एलिमेंट। तो क्लोजर प्रॉपर्टी क्या होता है, हमने लास्ट वीडियो में भी देखा था, अभी भी देख लेते हैं। जब अगर दो एलिमेंट जी के जी से बिलोंग करते हैं तो उनके बीच जो ऑपरेशन लगाते हैं, जो उसका रिजल्ट आता है वो भी उसी सेट से बिलोंग करता है, तो वो हो गई अपनी क्लोजर प्रॉपर्टी। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी बोलते हैं या तो बी और सी का एक बार ऑपरेशन लगा लो और उसके बाद ए के साथ, या फिर ए के बी के साथ और उसके बाद जो रिजल्ट आए उसका सी के साथ, तो दोनों का रिजल्ट सेम आए तो वो होता है एसोसिएटेड प्रॉपर्टी। नेक्स्ट है एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी एलिमेंट। उसमें क्या होता है, एक बाइनरी ऑपरेशन लगाते हैं एक एलिमेंट के साथ और उसको बोलते हैं ई, ठीक है, ई के साथ बाइनरी ऑपरेशन करते हैं एक एलिमेंट का, तो उसका रिजल्ट वही आता है, तो बोलते हैं उसको आइडेंटिटी एलिमेंट। यहाँ पे ई क्या है, आइडेंटिटी एलिमेंट है, और ए किससे बिलोंग करता है, जी से, जो अपना नॉन एम्प्टी सेट है उसका एक एलिमेंट है, ठीक है। इनवर्स एलिमेंट क्या होता है, अगर उस एलिमेंट का उसी, उसी के इनवर्स के साथ बाइनरी ऑपरेशन करते हैं तो उसका रिजल्ट क्या आना चाहिए, ई, जो यहाँ पे था, ठीक है। इसके बाद आता है subgroup दो टाइप के होते हैं, एक तो होता है प्रॉपर इनप्रॉपर subgroup या उसको बोलते हैं ट्राइवल, एक होता है नॉन ट्राइवल या प्रॉपर subgroup. तो इनप्रॉपर और ट्राइवल subgroup में आते हैं एक तो जी खुद, ठीक है, और एक आइडेंटिटी एलिमेंट। ये दोनों क्या है, both are trivial subgroup of G set. किसी भी जी group के ये दोनों क्या है, ट्राइवल subgroup है, या फिर बोल लो इसको इनप्रॉपर subgroup है। और अदर subgroups, और इनके अलावा जो भी subgroup होंगे of G are called proper और non trivial subgroup of G. अब देखते हैं नॉन ट्राइवल subgroup का एक एग्जाम्पल। तो देखो यहाँ पे तो एग्जाम्पल देखो, Z plus is a group set of integer with plus operation. ये Z क्या है, सेट ऑफ इंटीजर है, और यहाँ पे ये प्लस क्या है, प्लस ऑपरेशन है, बाइनरी ऑपरेशन। प्रूफ करना है हमें जो H plus है होगा, हमें देखो पता था ना सब group में क्या होना चाहिए, सेम बाइनरी ऑपरेशन होना चाहिए, सेम है, ठीक है। और ये जो H है वो इसका सबसेट भी होगा, ये हम प्रूफ करेंगे सब कुछ, ठीक है। और ये H subgroup होना चाहिए, सबसे पहले ये देखेंगे, उसके बाद फिर ये group को प्रूफ करेंगे कि ये group भी होगा। ये तीन प्रॉपर्टीज थी ना, is a subgroup where H क्या है, टू के, के किससे बिलोंग करता है, Z से, Z क्या है, इंटीजर, मीन्स H क्या है, सेट ऑफ इवन नंबर। देखो two into one, even number सभी टू फोर सिक्स एट, ये सभी H है अपना, ठीक है, ऐसे। उसके बाद देखो as H is a subset of Z, ठीक है, क्योंकि इंटीजर में ही आते हैं ये सभी भी। Then we have to prove that, अब क्या प्रूव करेंगे कि four properties to prove H is a subgroup of G। कौन सी कौन सी थी, क्लोजर, एसोसिएटिव और एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी एलिमेंट और इनवर्स एलिमेंट। तो सबसे पहले क्लोजर प्रॉपर्टी को प्रूव करेंगे। For all a b belongs to H, H क्या है अपना, सेट ऑफ इवन नंबर है। अगर इनका रिजल्ट भी H से ही बिलोंग करता होगा प्लस ऑपरेशन लगाने के बाद, तो वो होगा क्लोजर प्रॉपर्टी। हमें पता है कि इवन का अगर इवन के साथ एडिशन करते हैं तो इवन ही आएगा, जैसे two plus four is equal to six, ये सिक्स भी बिलोंग करेगा H से क्योंकि ये भी इवन नंबर ही है। एक और देख लो, जैसे माइनस टू देख लो, माइनस एट देख लो, तब भी अगर प्लस करते हैं यहाँ पे देखो प्लस ऑपरेशन लगा दिया, माइनस टू एक हमारा इंटीजर है, यहाँ पे भी हमने ले लिया ऐसे ही, ठीक है। तो इसका भी रिजल्ट कितना आया, सिक्स, और सिक्स भी बिलोंग करता है एच से, एच क्या है अपना, सेट ऑफ इवन नंबर। तो ये हमारा क्लोजर प्रॉपर्टी तो सेटिस्फाई कर गया। अब देखते हैं एसोसिएटिव। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या बोलती है, A plus B plus C is equal to किसके बराबर आएगा, A plus B plus C, ठीक है। तो यहाँ पे ए क्या ले लिया हमने, टू, बी फोर और सी सिक्स, और वैल्यू पुट कर दी। अगर left hand side is equal to right hand side आ जाती है तो इसका मतलब वो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है, हो गया सेटिस्फाई। एक और एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे माइनस फोर ले लो, टू ले लो और माइनस सिक्स ले लो, तब भी वैल्यू सेम ही आएगी दोनों की। तो ये हमारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को सोल्व सेटिस्फाई कर रहे हैं। इसके बाद आता है existence of identity element, means A plus B is equal to A. अगर कोई भी एलिमेंट लेते हैं उसका उसके साथ बाइनरी ऑपरेशन करते हैं, यहाँ पे बाइनरी ऑपरेशन है एडिशन, अगर ई के साथ उसका एडिशन करेंगे तो ए ही आएगा। तो ये बाइनरी ऑपरेशन का हमें पता है कि जब हम किसी को भी ऐड करते हैं और रिजल्ट वही आए तो ई की वैल्यू होती है जीरो वहां पर, ठीक है। और हमें पता है जीरो भी बिलोंग करता है एच से, क्यों, क्योंकि जीरो भी एक इवन नंबर है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर टू के साथ जीरो को ऐड करेंगे टू ही वैल्यू आएगी, तो ई की वैल्यू आई जीरो और ए आया two, A is equal to two, ये भी बिलोंग करता है एच से और ई भी बिलोंग करता है एच से, इसका मतलब ये आइडेंटिटी एलिमेंट को भी सेटिस्फाई कर रहे हैं। नेक्स्ट है इनवर्स एलिमेंट। इनवर्स एलिमेंट में क्या होता है, उसी का इनवर्स के साथ अगर एडिशन करेंगे तो रिजल्ट आना चाहिए ई। यहाँ पे ई कितना था अपना जीरो, तो जीरो कब आएगा, जब जैसे कि टू और minus two, four minus four या फिर सिक्स माइनस सिक्स, ये कोई भी ले लो इवन नंबर, उसका रिजल्ट जीरो आएगा उसके इनवर्स के साथ। और ई हमें पता है जीरो है और जीरो बिलोंग करता है इवन नंबर से, और इवन नंबर का सेट ही अपना एच है, ठीक है। तो इसके बाद देखो यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं two k belongs to H, then minus two k भी बिलोंग करेगा एच से। As all properties are satisfy, H is a subgroup of G. ठीक है, ये चारों प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करने के बाद ये हम लिख देंगे कि H is a subgroup of G. ठीक है, इसके बाद एक ध्यान रखना बात, if H is a set of odd integer, यहाँ पे क्या था अपना सेट ऑफ इवन इंटीजर था और यहाँ पे है अपना odd integer, then it will not be subgroup of Z plus. अगर ओड होगा ना तो वो उसका subgroup नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, देखो सबसे पहले देखते हैं क्लोजर प्रॉपर्टी। तो क्लोजर प्रॉपर्टी में क्या था कि दो एलिमेंट को लेंगे और उसके बीच में जो ऑपरेशन लगाएंगे वह, वो भी उसी जो सेट से बिलोंग करना चाहिए। जैसे एच क्या है अपना यहाँ पे आपकी बार वन थ्री फाइव सेवन, ये सभी ओड नंबर है ऐसे। ठीक है, तो यहाँ पे दो एलिमेंट लिए वन और थ्री, लेकिन हमें पता है ओड का ओड के साथ अगर एडिशन करते हैं तो उसका रिजल्ट इवन आता है हमेशा। जैसे कि देखो फाइव ले लो और मैक्सिमम टाइम इवन ही आता है, फाइव प्लस थ्री एट, ये भी दो ओड का रिजल्ट इवन आया। ठीक है, और हमें पता है इवन बिलोंग नहीं कर रहा है एच से क्योंकि एच तो ओड है, इसीलिए not satisfy closure property, hence H is not subgroup of G. ठीक है, तो आज की वीडियो इतनी ही, नेक्स्ट में हम करेंगे इससे रिलेटेड कुछ questions. Thank you for watching this video.